Anupama की याद में Anuj बनेगा मंजनू, शो की कहानी में आने वाला है बड़ा ट्विस्ट, हाई वोल्टेज ड्रामे से कांप उठेगा दर्शकों का कलेजा। वायरल हुई गौरव खन्ना यानी Anuj की ये चौंका देने वाली तस्वीर, दर्शकों को लगा बड़ा झटका। आप भी हैं फैंस तो देखें पूरी खबर। Anuj Anupama को एक करने से पहले मेकर्स ने लिया बड़ा फैसला, मंजनू बनेगा Anuj, अपकमिंग ट्विस्ट देख सूख जाएगा दर्शकों का गला। Anupama की कहानी में अब Anuj के साथ होगा बड़ा खेला, आने वाली कहानी जानकर नहीं होगा अपने कानों पर यकीन, जाने शो की लेटेस्ट अपडेट। रूपाली गांगुली और Gaurav Khanna starrer TV serial Anupama को लोग सालों से पसंद कर रहे हैं। शो को लेकर इसे लगातार दर्शकों से सराहना मिल रही है। लोगों को भी शो के जरिए मेकर्स नए टर्न और ट्विस्ट दिखाकर रोमांचित करते रहे हैं। यही वजह है कि सालों से ये टीवी की टीआरपी लिस्ट में टॉप में राज कर रहा है। आप भी शो के फैन हैं तो खबर आपके लिए है। चर्चाएं हैं कि शो में एक बार फिर से लोगों को हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, इससे पहले कि आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो की शुरुआत करें, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फटाफट से शेयर कर दें ताकि ये जानकारी आपके अपनों तक भी पहुंच सके। साथ ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। पिछले कई महीनों से एक सवाल लोगों के मन में है कि क्या Anuj कपाड़िया और Anupama फिर से एक हो पाएंगे? अगर नहीं तो शो में आगे क्या होगा? इन सवालों के बीच Anuj यानी गौरव खन्ना की एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिसको देखने के बाद फैंस कंफ्यूज्ड हैं। फैंस तस्वीर देख हैरान। दरअसल गौरव खन्ना की ये चौंकाने वाली तस्वीर उनके शो Anupama के सेट से सामने आई है। तस्वीर में गौरव खन्ना का बदला हुआ रूप सामने आया है। एक्टर के बड़े-बड़े बाल, लंबी दाढ़ी फैंस को सरप्राइज कर रही है। फैंस इस तस्वीर को देख अब ये अनुमान लगा रहे हैं कि कुछ तो शो में नया होने वाला है। इस नए लुक में एक्टर पहचान में नहीं आ रहे हैं। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या Anupama सीरियल में गौरव खन्ना अपनी अनु को खो देंगे और उसकी याद में उनका ऐसा मंजनू जैसा हाल हो जाएगा। इन दिनों क्या चल रही है Anupama की कहानी? Anupama सीरियल की कहानी की बात करें तो श्रुति ने खुद ही अपने मंगेतर Anuj कपाड़िया को अनु को सौंप दिया है। वो ये मान चुकी है कि Anuj और Anupama एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। Anuj तो पहले ही इस इंतजार में था कि कब वो वापस अपनी Anupama का हो जाएगा। वहीं Anupama भी धीरे-धीरे इस सच को स्वीकार करने लगी है कि उसका Anuj की जिंदगी में लौट जाना ही उसकी बेटी और उसके पति के लिए सबसे अच्छा विकल्प था। लेकिन आध्या को Anupama और Anuj का एक होना जरा भी रास नहीं आ रहा। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। अभी के लिए फिलहाल इतना ही।